मैं एक मेगनिट हूँ मेरे दो कुतुब यानी पोल्स होते हैं नौर्थ पोल और साउथ पोल मेरे एर्द-किर्द मेगनिटिक फील्ड होती हैं जिसके जर्ये मैं अबजेक्ट्स को अट्रैक्ट या रिपेल करता हूँ मेगनिट्स के सिमिलर पोल्स एक दूसरे को रिपेल करते हैं और इनके अपोजिट पोल्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं अर्द भी एक बहुत बड़ा मेगनिट है इसके भी दो पोल्स होते हैं नौर्थ और साउथ जमीन के अंदर के हिस्से में आइरन और निकल पाया जाता है जो अर्थ को मैगनेट बनाता है जिसके नतीजे में मकनेटिसी मैदान यानि मैगनेटिक फील्ड बनती है क्या आपने कभी कमपस के बारे में सुना है? हम इसे जगा लोकेट करने के लिए इस्तमाल करते हैं पर क्या आप जानते हैं कि ये कैसे काम करता है? कमपस में एक नीडिल होती है जो के एक बहुत लाइट वेट मैगनेट से बनी होती है ये नीडिल अपने दाइरे में फ्रीली घूम रही होती है ये देखें ये है अर्थ इसके उपर नजर आने वाली कमपस की नीडिल का नौर्थ पोल अर्थ की magnetic field के south pole से attract होगा और इसी needle का south pole अर्थ के north pole से attract होगा इस तरहां ये needle जब rest करेगी तो एक तरफ का हिस्सा north को और दूसरी तरफ का हिस्सा south pole को face करता है चले अब हम magnet बनाते हैं इसके लिए आपको इन materials की जरूरत होगी अर्थ का बने होगी. अबस्ष बने हैं 2. 3. भाफ 2. अियूऔ की बने इस स्क्ट पिरीचा मादाने ये चेंड तरही, हुआाती 2. एकी जैड मेस्स, स्क्टॉm एकी ड्यूरत है and the needle in a bowl of water. Allow the cork needle to turn until they come to rest. In which direction is the needle pointing when it stops turning?